नमस्कार, Punyashlokahilyabai शो में हम देख रहे हैं कि खंडेराव होलकर ने फिर से अपना आत्मविश्वास जो खो चुके थे वो प्राप्त कर लिया है और देवी अहिल्या मल्हार राव सरदार जी बाकी उनके चाहने वाले भी सब बहुत खुश हैं, उन्हें हंसता खेलता और फिर से जोशीला खंडेराव देख करके। जी हाँ, अब देखिए क्या होता है। खंडेराव होलकर दिल्ली की मुहिम के लिए तैयारी कर रहे होते हैं। मल्हार राव सूबेदार जी भी दिल्ली मुहिम को लेकर के बहुत ही ज़्यादा संजीदा हैं, इसीलिए खंडेराव होलकर को वहाँ भेजना चाहते हैं। उन्हें मजबूरीवश पूना जाना होगा, दूसरे काम होंगे, इसलिए वो नहीं जा सकते। और अब अचानक से क्या होता है, अचानक से एक गुरुजी आते हैं और बताते हैं मल्हार राव सूबेदार जी को आने की वजह। और मल्हार राव सूबेदार जी हैरानी व्यक्त करते हैं कि आप अचानक से गुरुजी इस वक्त इस समय इस तरीके से कैसे? अब वो गुरुजी बताते हैं कि ध्यान लगा रहे थे, हवन कर रहे थे, यज्ञ कर रहे थे, मगर अचानक से कुछ ऐसा महसूस हो रहा है कि वाड़े में सब ठीक नहीं है, कुछ गलत होने वाला है, इसलिए उनसे रहा नहीं गया और वो अपने बेचैन मन के साथ यहाँ पर आ गए हैं। और वहाँ महल के अंदर गुन्नू जी एक नई साजिश रच रहे होते हैं और कहते हैं, जी हाँ, उनकी सासू बाई से, द्वारका बाई साहिब से, कि अब दिल्ली मुहिम पर जाएगा तो ज़रूर खंडेराव होलकर, मगर उसके साथ उसका सबसे बड़ा दुश्मन जहर की पुड़िया, जो चाहे कहे, मगर खंडेराव होलकर इस इंसान को लेकर जा रहा है जो उसका काल बन जाएगा और खंडेराव होलकर वापस जीवित नहीं आएगा। ये दिल्ली मुहिम उसकी आखिरी मुहिम होगी, ये बात कहता है। और अब द्वारिका बाई साहिब अचंभित दिखाई देती हैं कि क्या कह रहे हैं। बहुत गजब की अदाकारा है वाकई में।